बच्चों, आज हम छोटी इ की मात्रा सीखेंगे। जितने भी हमारे स्वर होते हैं उनकी मात्रा लगती है, सिर्फ स्वर अ की मात्रा नहीं होती है। ये है स्वर इ और ये है स्वर इ की मात्रा। छोटी इ की मात्रा की आवाज़ छोटी होती है। इ, इ, जैसे इसका नाम है छोटी इ, वैसे ही इसकी आवाज़ छोटी होती है। इ, इ, बोलिए मेरे साथ, इ, इ। जब भी छोटी इ की मात्रा किसी अक्षर या व्यंजन के साथ लगती है उसकी आवाज़ छोटी हो जाती है। जैसे कि, खी, गी, घी। अब देखते हैं कि छोटी इ की मात्रा कहाँ लगती है। छोटी इ की मात्रा अक्षर या व्यंजन के पहले लगती है। जब आप स्कूल में असेंबली में खड़े होते हैं तो छोटे बच्चे पहले खड़े होते हैं लाइन में और लंबे बच्चे बाद में। इसी तरह से छोटी ई की मात्रा छोटी होती है, इसलिए ये अक्षर या व्यंजन के पहले लगाई जाती है। केवल यही एक मात्रा है जो व्यंजनों या अक्षरों के पहले लगाई जाती है, बाकी सभी मात्राएं पीछे या ऊपर या नीचे लगाई जाती हैं। आइए अब व्यंजनों या अक्षरों पर इ की मात्रा लगाकर उसके साउंड को समझें। जब भी हम किसी मात्रा को किसी अक्षर के साथ लगाते हैं तो मात्रा और अक्षर का साउंड जुड़ जाता है। जैसे क पे इ की मात्रा की, ख पे इ की मात्रा खी, ग पे इ की मात्रा गी, घ पे इ की मात्रा घी। अंगा में कोई भी मात्रा नहीं लगती, इसलिए हम उसे खाली छोड़ देंगे। दोहराते हैं कि, खी, गी, घी। आगे बढ़ते हैं। च पे इ की मात्रा ची, छ पे इ की मात्रा छी, ज पे इ की मात्रा जी, झ पे इ की मात्रा झी। इया में कोई भी मात्रा नहीं लगती, इसलिए उसे खाली छोड़ देते हैं। फिर से पढ़ते हैं ची, छी, जी, झी। आगे चलते हैं। ट पे ई की मात्रा टी, ठ पे ई की मात्रा ठी, ड पे ई की मात्रा डी, ढ पे ई की मात्रा ढी, अण पे ई की मात्रा णी। रिपीट करते हैं टी, ठी, डी, ढी, णी।
देखा आपने, जब मैं अक्षरों के साथ इ की मात्रा लगाती हूँ तब अक्षर की आवाज छोटी हो जाती है। आगे बढ़ते हैं। त पे इ की मात्रा ति, थ पे इ की मात्रा थी, द पे इ की मात्रा दि, ध पे इ की मात्रा धी, न पे इ की मात्रा नि। दोहराते हैं। ति, थी, दि, धी, नि। आगे बढ़ते हैं। प पे इ की मात्रा पि, फ पे इ की मात्रा फि, ब पे इ की मात्रा बी, भ पे इ की मात्रा भी, म पे इ की मात्रा मी। फिर से प्रैक्टिस करते हैं। पि, फि, बी, भी, मी। आगे है य पे इ की मात्रा यि, र पे इ की मात्रा रि, ल पे इ की मात्रा ली, व पे इ की मात्रा वी. मेरे साथ दोहराइए। यि, रि, ली, वी. अब है श पे इ की मात्रा शी, श पे इ की मात्रा शी, स पे इ की मात्रा सी, ह पे इ की मात्रा ही। दोहराते हैं। शी, शी, सी, ही। अब संयुक्त व्यंजन पर इ की मात्रा लगाकर पढ़ते हैं। क्ष पे इ की मात्रा क्षि, त्र पे इ की मात्रा त्रि, ज्ञ पे इ की मात्रा जी, श्र पे इ की मात्रा श्री। रिपीट करते हैं। शि, त्रि, गे, श्री। एक बार फिर से शुरू से पढ़ते हैं। कि, खि, गी, घी, चि, छी, जि, झी, टी, ठी, डी, ढी, ड़ी, ति, थी, दी, धी, नी, पि, फि, बि, भी, मी, यि, रि, लि, वी, शी, शि, सी, ही, शित, त्रि, गी, श्री। है ना कितना आसान? आप भी सारे अक्षरों पर इ की मात्रा लगाकर जोर जोर से बोलकर पढ़िए, लिखकर भी अभ्यास कीजिए और लिखते समय भी बोलकर पढ़ने का अभ्यास कीजिए। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।